आज हम लोग आयु के वैसे क्वेश्चन को देखेंगे जो मुश्किल भी हैं और एग्जाम में बार बार आते भी हैं। हालांकि आयु चैप्टर का बेसिक कंसेप्ट हमने इस चैनल पर दे दिया है। आइए आज उन क्वेश्चन को देखें जो क्वेश्चन आपको बार बार परेशान करते हैं। जो जब क्वेश्चन आता है तो आपको लगता है इस क्वेश्चन को बनाए कैसे, ज़्यादा वक्त लग रहा है, परीक्षा में वही क्वेश्चन बार बार आ जाता है। पहला सवाल देखिए, सवाल क्या कहता है। एक पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का योग 99 वर्ष है। जब पिता की आयु उतनी थी जितनी की अब पुत्र की आयु है, तब उसकी आयु पुत्र की उस समय की आयु की 4 गुनी थी, पुत्र की वर्तमान आयु बता। देखिए इस क्वेश्चन के लिए हम लोग तीन तीन तरीका ले सकते हैं। इस क्वेश्चन के लिए हम लोग तीन तीन तरीका ले सकते हैं, आपको जो समझ में आए अपनाइए। देखिए क्वेश्चन बोला अभी दोनों मिलके 99 वर्ष, अभी दोनों मिलके कितना है 99 वर्ष। और क्वेश्चन कहता है अभी जो पुत्र का उम्र है उस उम्र में कभी पिता भी होगा, उस समय क्या होगा, उस समय पिता 4 गुना होगा। इस समय अभी पिता का कुछ उम्र है, पुत्र का भी कुछ उम्र है, लेकिन क्वेश्चन कहा जा रहा है जिस उम्र में अभी पुत्र है उस उम्र में कभी पिता भी होगा। तो उस समय का बात हो रहा है, उस समय पिता पुत्र से चौगुना थे, ये क्वेश्चन कहता है। तो हम बात उस समय का कर लेते हैं जिस समय पिता पुत्र के चौगुना थे। पिता पुत्र के चौगुना थे, कभी ये था, आज का बात ये नहीं है, लेकिन कभी तो ये था। तो आप देख रहे हैं क्या, पिता और पुत्र में जो डिफरेंस है वो 3 वर्ष का, 3x वर्ष का है। इसमें डिफरेंस आपको नहीं दिख रहा है 3x वर्ष का, मतलब हम दावे के साथ कह सकते हैं कि पिता और पुत्र में जो डिफरेंस होगा वो हमेशा 3x का होगा, क्योंकि डिफरेंस नहीं बदलता है। पिताजी आपसे अगर 30 साल बड़े हैं ना तो हमेशा 30 साल बड़े रहेंगे, आप कभी ये अंतर को अलग नहीं कर पाएंगे, कभी नहीं होता ये। आइए अब क्वेश्चन कहता है इस उम्र में पिताजी को हमने माना, उस उम्र में तो आज पुत्र हो गया है। क्वेश्चन के अनुसार ये पुत्र का उम्र है और पुत्र के उम्र में हम पिता को ले गए हैं, तो ये तो पुत्र का उम्र हो जाएगा, पुत्र का उम्र 4x, तो पिता का उम्र 7x हो जाएगा, क्योंकि डिफरेंस 3 है तो यहां भी डिफरेंस 3 लेना होगा। और वर्तमान में दोनों का योग ये है और वर्तमान में दोनों का योग 99 है। 11x का मान 99, x का मान 9, x का मान 9 आएगा तो 4x का मान 36 आएगा, पुत्र का उम्र 36 होगा, पुत्र का उम्र 36 होगा। इससे बेहतर तरीका इस क्वेश्चन का नहीं हो सकता है। हालांकि तरीका हमने पहले ही कहा कि हम 3 देंगे, लेकिन इस बात को समझिए आप। हमने कहा देखिए पिता का उम्र कुछ है, पुत्र का उम्र कुछ है, केस कहता है, कंडीशन कहता है कि जब पिता का उम्र उतना था जितना कि आज पुत्र का उम्र है, उस समय दोनों में रिलेशन क्या था, चौगुना का, पिता चौगुना थे, तो कभी तो चौगुना थे, तो हम वहीं से चालू कर दिए कि पिताजी का उम्र 4x, पुत्र का उम्र x, तो डिफरेंस कितना 3x, क्योंकि डिफरेंस हमेशा बराबर रहता है, ध्यान रखना है। और ये जो उम्र पिता का है, इस उम्र में आज पुत्र पहुंच गया है, तो 4x, अगर पुत्र को 4x बनाएंगे तो ये बढ़ाया आपने कितना 3x, तो ये भी तो 3x बढ़ेगा। तो आज पिता आज पुत्र दोनों का योग 99 और x का मान, फिर 4x का मान 36 आए। आप अगर ये नहीं समझ पा रहे हैं तो दूसरा तीसरा बहुत सारा विकल्प है, विकल्प का कमी नहीं है। आइए देखिए, इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी बना सकते हैं, इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए अब आइए आप दूसरा तरीका लीजिए जहां आप x मानते हैं। आइए देखिए, आप पुत्र को मानिए x वर्ष का है, पुत्र कितने वर्ष का, x का, तो पिता कितने का हो जाएगा, पिता हो जाएगा x plus Y का मान लेते हैं। क्यों, पिता और पुत्र में कुछ तो डिफरेंस होगा, तो जितना डिफरेंस होगा ये नहीं पता है, तो हमने मान लिया पिताजी पुत्र से y वर्ष बड़े हैं, ये हमने माना। अब आप कहेंगे ये y कहाँ से आ गया, तो इसको भी हम हटा देंगे, आप तरीका देखते चलिए। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये किसके बराबर होगा, 99 के बराबर, यानी आप कह सकते हैं 2x plus y equal to 99। ठीक है, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। अब आइए, अब कहता है पिता का उम्र उस समय जिस समय की पुत्र का उम्र है, पुत्र का जो अभी उम्र है उस उम्र में जब पिता थे, तो पिता का उम्र x हो जाएगा, क्योंकि अभी पुत्र का उम्र क्या है, x, तो पिता भी कभी x वर्ष के होंगे। तो x plus Y को आपने क्या लिखा, x, मतलब कितना कम लिखा, y कम लिखा। X plus Y को आप सिर्फ x लिखिएगा तो मतलब आप y घटा रहे हैं, तब तो x होगा। X plus Y को आप x लाना चाह रहे हैं तो y घटाना होगा, यानी आपने इसको y घटाया, तो पिता के उम्र में y घटाया तो पुत्र के उम्र में भी y घटेगा, तो ये हो जाएगा x minus y। और इस समय पिताजी 4 गुना थे, इस समय पिताजी 4 गुना थे, तो इस पुत्र को अगर 4 से गुना कर लेंगे तो दोनों बराबर नहीं हो जाएगा क्या, दोनों बराबर हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएगा। अब आप इसको लिखेंगे x बराबर 4x minus 4y, 4y इधर आएगा तो बराबर हो जाएगा 3x, और हम y बराबर निकालेंगे तो आएगा 3x बटा 4। यानी हमने x का मान y का मान निकाल लिया x के फॉर्म में, और ये मान हम समीकरण 1 में रख सकते हैं। ये मान हम लोग समीकरण 1 में रखेंगे तो क्या आएगा, देखिए समीकरण 1 क्या है, 2x plus Y बराबर 99, y का मान क्या, 2x plus 3x by 4 बराबर 99। इसको गुना करेंगे 4 दूना 8 3 11, 11x बटे 4 बराबर 99। 11 से कटेगा 9 बार में, 9 चौक 36, x का मान 36, यानी पुत्र निकल गया कितने साल का, पुत्र का उम्र 36 साल का। अगर आप चाह रहे हैं कि नहीं हम दो वेरिएबल नहीं लेंगे, एक वेरिएबल में बनाएंगे, तो भी आप आइए, आप सिर्फ x मानिए। आप तीसरा तरीका देखिए, आइए आप तीसरा तरीका देखिए। हालांकि ये क्वेश्चन मुश्किल है लेकिन एग्जाम में बार बार पूछा जाता है तो आपको करना ही होगा। हम मानते हैं पुत्र x साल का है, पुत्र कितने साल का है, x साल का है, तो पिता हो जाएगा 99 माइनस x साल का, क्योंकि दोनों मिलके कितना है 99। ये क्वेश्चन क्या है, दोनों मिलके अगर 99 वर्ष का है, पुत्र x वर्ष का है, तो पिता को 99 माइनस x होना पड़ेगा। अब आइए, अब क्वेश्चन कहता है ये अभी पिताजी इस उम्र में हैं, लेकिन कभी पिताजी पुत्र के उम्र में होंगे, ये आप जान रहे हैं। तो पिताजी जब x वर्ष के होंगे तब पुत्र कितने वर्ष का होगा? तो पिताजी के आज का उम्र ये है और आप पिताजी को घटाकर इतना लिख रहे हैं, तो आप घटा कितना रहे हैं? जैसे देखिए पिताजी 70 के हैं और पिताजी को आप कह रहे हैं 40, तो आप घटा कितना रहे हैं? तो इन दोनों का डिफरेंस जो है वही आप माइनस कर रहे हैं। आप इसमें इन दोनों का डिफरेंस क्या है 30, तो आप 30 घटा रहे हैं, तभी ये बात आएगा, अन्यथा नहीं आएगा। तो इसको आप इतना लिख रहे हैं तो घटा कितना रहे हैं, तो जितना डिफरेंस है वही घटा रहे हैं। तो इन दोनों का डिफरेंस क्या होगा, 99 माइनस एक्स और माइनस एक्स, यही डिफरेंस होगा ना। इस उम्र और इस उम्र में डिफरेंस क्या होगा, ये डिफरेंस होगा। जैसे 70 और 40 में डिफरेंस क्या होगा, तो 30 होगा, 70 माइनस 40। उसी तरह डिफरेंस यहां क्या होगा, डिफरेंस ये होगा। तो पिता को जितना छोटा किए हैं पुत्र भी उतना ही छोटा होगा, तो पुत्र को भी छोटा कीजिए, कितना, x minus 99 minus 2x। पुत्र को इतना घटाइए, और ये वर्तमान में पुत्र और ये वर्तमान में पिता, सॉरी वर्तमान कर रहे हैं उस समय, वर्तमान तो ये है, उस समय दोनों में क्या था, पिताजी चौगुना थे, तो पुत्र को 4 से गुना करेंगे तो दोनों बराबर हो जाएगा। यहाँ इसको हम लोग हटा लें, ये समीकरण का हिस्सा नहीं है। अब इसको हल करते हैं, अब हल करते हैं तो x का मान 36 आएगा, पुत्र का मान कितना आएगा 36। ये कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। हमने तीन तीन तरीका देखा, लेकिन पहला तरीका हो सकता है समझने में मुश्किल हो, लेकिन वहाँ वक्त कम लगा। कोशिश कीजिए उसको समझने का, अगर समझने में कुछ दिक्कत हो तो आप कमेंट कीजिए, हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें।
हालांकि हमने पहले ही कह दिया कि ये वीडियो उनके लिए है जो आप बेसिक नॉलेज ले चुके हैं, उन क्वेश्चन को देख रहे हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। जो नहीं समझ पा रहे हैं वो मेरे उन वीडियो को देखने जाइए जहां हमने बेसिक नॉलेज दिया। अगला सवाल लीजिए, मीना ने 10 वर्ष पहले शादी की थी, चलिए ठीक है, आज उसकी उम्र शादी के समय उसकी उम्र से 7/5 गुनी है। 10 साल पहले शादी हुई थी और आज का उम्र जो है पहले के उम्र का 7/5 गुना, आज का उम्र तो ज़्यादा होगा ही, सबका उम्र बढ़ता ये घटता किसी का, 7 गुना है। उसकी बेटी की उम्र उसकी उम्र की 1/5 है। 5 वर्ष बाद मीना और उसकी पुत्री के आयु का अनुपात क्या होगा? एकदम सिंपल सा बात है। सिंपल सा बात यह है, हम कहेंगे आज मीना का उम्र 7x है तो जिस समय विवाह हुआ होगा उस समय 5x होगा। कुछ दिक्कत क्या? ये हमने कहां से लाया? 7/5 से। ये हमने कहां से लाया? 7/5। अब x मानेंगे, फिर x गुना 5 7/5, फिर ये इतना हम लोग को इतना टाइम हमारे पास नहीं होता है। अभी का उम्र पहले के उम्र का 7/5 गुना है, तो पहले 5 था तो अभी 7 हो जाएगा और कुछ नहीं करना है। अब इन दोनों में फर्क कितने का है? 2x का है, और फर्क कितने का है? 10 साल, क्योंकि शादी अभी से 10 साल पहले हुआ था। ये आज का उम्र और ये जिस समय विवाह हुआ था उस समय का उम्र, और विवाह तो 10 साल पहले हुआ था, तो अंतर 2x का और अंतर 10 का, x का मान 5। पता चल गया कि आज मीना कितने साल की है। आज मीना 7 5 35 साल की है, 7x का मान 35 साल, मीना की आयु 35 साल। अब कहता है पुत्री उसका पांचवा भाग है, मीना की पुत्री भी है, मीना की पुत्री भी है, उसकी आयु क्या है? 1/5 है। तो इसको 1/5 से 5 निकाल लेंगे तो पुत्री की आयु निकलेगा कितना? 7। दोनों का उम्र निकल गया। लेकिन क्वेश्चन ये भी नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है आज से 5 साल बाद दोनों के उम्र का अनुपात क्या होगा। आज से 5 साल बाद दोनों के उम्र का रेशियो क्या होगा? तो 5 साल बाद ये 40 का और 5 साल बाद ये 12 का, यही तो रेशियो होगा। जो कटता है उसको काट लीजिए, 4 से कटेगा 3 बार में, 4 से कटेगा 10 बार में, रेशियो यही हो जाएगा। आपका आंसर हो जाएगा 10:3। 10:3 आपका पहला ऑप्शन है। शायद आपको इस क्वेश्चन में दिक्कत ना हो, यहाँ ज़्यादा कुछ झंझट नहीं। आइए अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला सवाल लीजिए। राम कहता है यदि मेरी स्वयं की आयु को उलट देते हैं तो मेरे भाई का उम्र प्राप्त हो जाता है। अब राम क्या कहता है, यदि मेरी आयु को उलट दें, उलट देने का मतलब क्या है, संख्या को उलट दें। जैसे 35 है ना, तो उसको उलट दें तो 53 हो जाएगा। उलट देने का मतलब ये होता है, आयु का जो संख्यात्मक मान है उसको उलट देना है, ये क्वेश्चन कहने का मतलब। मेरा भाई मुझसे बड़ा है, भाई का उम्र हमसे बड़ा है, ये भी क्वेश्चन में साफ साफ कह रहा है। अब कहता है हम दोनों के आयु का अंतर, देखिए डिफरेंस, दोनों के उम्र का 1/11वां भाग है, दोनों के उम्र का 1/11वां भाग है। देखिए अगर आप लोग संख्या से रिलेटेड चैप्टर पढ़े हैं, जहां हम लोग इस तरह का क्वेश्चन बनाते हैं, दो अंकों वाली संख्या उसके अंकों को उलट दें, 18 जोड़ दें ये हो जाए, 45 घटा दें वो हो जाए, अगर इस तरह का आप क्वेश्चन बनाए हुए हैं तो यूज हम वही कंसेप्ट यहाँ लेने जा रहे हैं। देखिए क्या करें, क्वेश्चन कहता है अंतर योग का 1/11 है, अंतर योग का 1/11 है, मतलब योग अगर 11 होगा तो अंतर 1 होगा। चलेगा क्या? आप कहेंगे बिल्कुल चलेगा। क्वेश्चन साफ कह रहा है अंतर 11वां भाग है किसका, योग का। तो योग अगर हम 11 मान लेंगे तो अंतर 11वां भाग यानी 1 हो जाएगा, तो अंतर 1 होगा, योग 11 होगा। आप बहुत बार इस तरह का क्वेश्चन बनाए होंगे, आप पढ़े होंगे कि संख्या और उसके अंकों को उलटते हैं ना तो योग जो प्राप्त होता है वो 11 का गुणज होता है। संख्या और अंकों को उलटिए, जोड़िए, देखिए 11 का गुणज होता है। हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे लीजिए 27 और ये इसको जोड़िए, देखिए ये 99 11 का गुणज है कि नहीं। आप लीजिए 54 4 5, देखिए 11 का गुणज है कि नहीं। आप लीजिए 3 32 3 2 2 3, देखिए 55, ये 11 का गुणज है ना। जितना भी योग अंकों और उसको पलटेंगे तो योग 11 का गुणज होगा। और उसी आधार पर हम ये भी कह सकते हैं कि अंतर जो होता है 9 का गुणज होता है। अंतर जो होता है 9 का गुणज होता है, ये आप जानते हैं। अंतर क्या होता है, 9 का गुणज होता है। अंतर क्या होता है, 9 का गुणज होता है। अंतर क्या होता है, 9 का गुणज होता है। और सबसे छोटा जो अंतर होता है वो 9 होता है। कैसे देखिए, जैसे ये 34 है, इसको उलट देंगे तो ये 43 हो जाएगा और इसके बीच जो अंतर होगा 9, 9 से छोटा अंतर होता ही नहीं, क्योंकि सबसे कम अंतर कब होता है, जब अंतर 1 हो। अंतर 2 होगा तो अंतर 18 का हो जाएगा। जैसे लीजिए 24, इसको उलटिएगा तो हो जाएगा 42, अंतर कितने का हो जाएगा, 18 का। तो यही कंसेप्ट हम यहाँ लेंगे। ये जानकारी शायद आपको हो पहले से, नहीं है तो एग्जाम्पल अभी हम ले रहे हैं। हम कहना क्या चाह रहे हैं कि जब भी संख्या को उल्टेंगे ना तो कम से कम डिफरेंस 9 होगा, उससे कम डिफरेंस नहीं हो सकता। तो हम हम अगर ये कहें, हम ये कहें कि 1 का मान 9 है तो 11 का मान 99 हो जाएगा। 1 का मान 9 है तो 11 का मान क्या हो जाएगा, 99। तो इसका मतलब दोनों को जोड़ेंगे तो 99 होगा और दोनों को घटाएंगे तो 9 हो जाएगा। तो ऐसे स्थिति में दोनों का उम्र निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें से इसको घटा देते हैं, बचा क्या, 90। अब इसको 2 से भाग निकालिएगा ना तो एक व्यक्ति का उम्र निकल जाएगा, ये हो जाएगा 45, और 45 में फिर 9 जोड़ दीजिएगा, एक हो जाएगा 54, यानी आपका आंसर 54 हो जाएगा। बड़ा भाई 54 साल का, छोटा भाई 45 साल का। इससे बेस्ट तरीका इस क्वेश्चन का नहीं हो सकता है। अगर ये बात आप नहीं समझ पाएंगे तो हम लोग ऑप्शन को देखेंगे। यहाँ हमने क्या किया कि योग ये है तो अंतर ये है, और हम अंतर जानते हैं एक होता नहीं है, अंतर 9 होता है या अंतर 18 होता है या अंतर 27 होता है, अंतर 3 भी नहीं होता है, अंतर 4 भी नहीं होता, अंतर 5 भी नहीं होता, अंतर सीधा 9 होता है। तो अगर हम 9 रख लें तो ये 99 हो जाएगा। तो इसी से हम मान निकाल लेते हैं। तो मान निकालते हैं तो एक का मान 45, एक का मान 54 आता है, और ये आपके क्वेश्चन को संतुष्ट करता है, ये आपके क्वेश्चन आंसर को संतुष्ट करता है। देखिए बड़ा भाई 54 का होगा तो 45 का होगा, और ऑप्शन आप देखिए कि 54 के अलावा नहीं होगा, क्योंकि अगर बड़ा भाई 52 का होगा तो इसका मान भाग जाएगा जो 9 के गुणज में नहीं होगा, ये कंडीशन फुलफिल नहीं करेगा। तो इस आधार पर हम लोग डायरेक्ट कह सकते हैं। अगर आपको ऑप्शन चेक करना है तो देखिए आप ऐसे चेक, ऑप्शन चेक कीजिएगा तो ये लीजिए, पहला ऑप्शन कट जाएगा, पहला ऑप्शन नहीं होगा। क्यों? क्यों पहला ऑप्शन मेरे भाई, देखिए यहां जो चारों ऑप्शन होगा वो किसका मान होगा, मेरे भाई का, और मेरा भाई मुझसे बड़ा है, और मेरा भाई 45 साल का है, इसको उलट देंगे तो हम 54 साल के हो जाएंगे, तो हम बड़े हो जाएंगे ना। भाई को बड़ा रखना है, मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। 54 को उल्टेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, 45। अगर बड़ा भाई 54 का हुआ तो मेरा उम्र क्या हो जाएगा, 45, ये हो सकता है। अब देखिए ये 25 नहीं हो सकता है क्योंकि बड़ा भाई 25 का होगा, उलट देंगे तो हम 52 के हो जाएंगे, ये नहीं हो सकता। तो आंसर ये होगा चाहे ये होगा, इसको आपको चेक करना पड़ेगा। अब देखिए आप दोनों में से किसी एक को चेक कर लीजिए, 54 को ही चेक कर लेते हैं। एक अगर 54 है तो दूसरा 45 हो जाएगा, दोनों में डिफरेंस कितने का हो जाएगा, 9 का, दोनों का योग कितना हो जाएगा, 99, और 9 99 का 1/11वां भाग है क्या, तो यहां से भी पता चल रहा हाँ है, मतलब यही आंसर है। आइए हम लोग अगले सवाल में आते हैं।
अगला सवाल, मोहन और सोहन की आयु का अनुपात 5:x है। मोहन राम से 18 वर्ष छोटा है, 9 वर्ष बाद राम 47 वर्ष का होगा। यदि मोहन और सोहन के बीच का अंतर राम की आयु के समान है तो x का मान क्या है। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए सेंटेंस में उलझना नहीं है, सेंटेंस में क्या क्या आपको मिला उसको खोजते रहना, क्या क्या साफ दिख रहा है उसको निकाल के रखना है, जो नहीं मिल रहा है उसको दोबारा पढ़ना है, 3 बार पढ़ना है, आराम से क्वेश्चन बनेगा, डरिए नहीं। देखिए मोहन, सोहन और राम, राम के बारे में कुछ टेंशन नहीं लेना है क्योंकि राम का सीधा सीधा उम्र ही दे दिया है। देखिए कैसे कहता है, 9 वर्ष बाद राम कितने का होगा, 47 साल का। 9 साल के बाद हम 50 साल के होंगे तो आज कितना के होंगे साफ साफ पता चलेगा। तो 9 साल के बाद राम 47 साल का है, इसका मतलब आज राम 38 साल का होगा, इसमें तो कहीं किंतु परंतु नहीं। 9 साल के बाद 47, तो आज 9 कम होगा, मतलब 38 होगा। फिर क्वेश्चन क्या बोला, <clears throat> Mohan और सोहन की आयु का अनुपात 5:x है, मतलब ये 5 है और ये x है। आगे मोहन राम से 18 वर्ष छोटा है। मोहन, ये दोनों का रेशियो दिया है ना, अब इसका मान ही दे रहा है। मोहन जो है वो राम से 18 साल छोटा है, तो मोहन होगा कितने साल का, 20 साल का। मोहन राम से छोटा है कितना, 18 साल, तो 38 में 18 घटा देंगे तो 20 साल का होगा। अब क्वेश्चन कहता है आगे, अब तो यहां हम लोग को मान निकल गया तो आराम से x का मान निकाल लेंगे। देखिए ये 5 है तो ये 20 है, और इसका मान हम लोग निकालते हैं, ये साफ साफ दे रहा है। कैसे, देखिए क्वेश्चन कहता है मोहन राम से 18 वर्ष छोटा है, मोहन राम से 18 वर्ष छोटा है, 9 वर्ष बाद इतना होगा। मोहन और सोहन के बीच के आयु का अंतर राम के समान है। एक और बात दिया है, बोला राम और मोहन और सोहन के बीच का जो अंतर है वो राम के उम्र के बराबर है। मोहन और सोहन के बीच का जो अंतर है वो किसके बराबर है, राम के उम्र के बराबर है। मतलब ये 20 है तो वो क्या हो जाएगा, इसमें 38 जोड़ देंगे, यानी ये 58 हो जाएगा। ये बात क्लियर है क्या? इन दोनों के उम्र में अंतर कितने के बराबर है, राम के उम्र के बराबर है, तो अंतर कितना होगा, 38 साल। ये 20 है और अंतर 38 साल का होगा तो ये 38 साल बड़ा होगा, ये बड़ा नहीं हो सकता है। 38 साल का अंतर होगा तो ये तो बड़ा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि इसको 38 साल पहले ले जाएंगे तो ये माइनस में आ जाएगा, मतलब बड़ा यही होगा। तो 38 जोड़ देंगे तो इसका उम्र निकल जाएगा। अब देखिए 5 का मान 20 तो x का मान क्या, 58। ये चौगुना हो रहा है ना, तो ये भी चौगुना हुआ होगा, तो इसका मान निकालने के लिए इसमें 4 से भाग लगा दीजिए। 4 से भाग लगाइएगा तो इसका मान आएगा 14.5 वर्ष, यानी x का मान क्या आया, 14.5 वर्ष।
आइए हम लोग अगले सवाल को देखें। जो भी सवाल है थोड़ा मुश्किल है और यही सब क्वेश्चन आजकल पूछे जाते हैं। अब वो जमाना गया कि ए और बी के उम्र का अनुपात 2:3 है, 5 साल के बाद 3:4 हो जाएगा तो ए का उम्र निकालो। अब ऐसे क्वेश्चन कम हो गए हैं और जो पूछ रहा है वैसे क्वेश्चन को करना होगा, उस लेवल में आपको आना होगा, अन्यथा क्वेश्चन आप वही पिछला बनाइएगा जो पहले से आप पढ़ रहे हैं तो लगेगा कि हम जानते हैं, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में आपसे नहीं बनेगा। आप कहिएगा कि क्वेश्चन मुश्किल आ रहा नहीं, जो अपडेट आपको होना होगा, जो आज पूछ रहा है वैसे क्वेश्चन को आपको बनाना पड़ेगा। एक दंपति का एक पुत्र और एक पुत्री है। पिता की आयु पुत्र की आयु की 4 गुनी है तथा पुत्री की आयु माता की आयु की 1/3 है। यदि पत्नी की आयु पति की आयु से 6 वर्ष कम है, भाई अपने बहन से 3 वर्ष, बहन अपने भाई से 3 वर्ष बड़ी है, तो माता की आयु कितनी है? कुछ नहीं है। सेंटेंस आप पढ़ रहे होंगे तो लग रहा होगा उलझता जा रहा है, कुछ नहीं। देखिए, कुछ बात आप जो आपको लगे कि यह स्पष्ट हम समझ रहे हैं उसको सामने लाने का कोशिश कीजिए और कुछ नहीं। एक जानकारी है ना कि बहन अपने भाई से 3 वर्ष बड़ी है, मतलब भाई x साल का है तो बहन x plus 3 साल की होगी। ये बात लिखने में आपको क्या दिक्कत? अब देखिए क्वेश्चन कहता है पिता की आयु पुत्र की आयु की चौगुनी है। पिता की आयु पुत्र की आयु की क्या है? चौगुनी है। तो पिता का उम्र निकालेंगे तो 4x लिख देंगे। पिता जो पुत्र ये है ना, पिता पुत्र से चौगुनी है तो पिता का उम्र कितना? 4x। और माता जो है पुत्री से तिगुनी है। क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, पुत्री की आयु माता की 1/3 है, पुत्री 1/3 है मतलब माता तिगुनी है, तो माता पुत्री का क्या है? तिगुनी है। तो ये हो जाएगा x plus 3 और इसको 3 से गुना कर दीजिए तो ये हो गया पिता, ये क्या हो गया पिता, और ये क्या हो गया माता। और पिता और माता में उम्र का कुछ रिलेशन दिया हुआ है। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, यदि पति की आयु पत्नी की आयु पति की आयु से 6 वर्ष कम है, यानी माता पिता से क्या है? कम है, कितना? 6 साल, तो दोनों का अंतर कितना हो जाएगा? 6 साल। बस एक छोटा सा समीकरण है जहां गुना भाग भी बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। x का मान निकलेगा आंसर 4x minus 3x minus 9 बराबर 6।
x बराबर 15। ये मान आपका आंसर नहीं है, यहाँ आंसर मत कीजिएगा, देखिएगा ऑप्शन में अगर कहीं ऐसा नहीं दे तो ऐसा मिल जाए तो जल्दी जल्दी हम लोग 15 कर देंगे। नहीं, पूछता क्या है, पूछता क्या है माता की आयु, तो माता की आयु तो ये है ना, माता की आयु ये है, यहाँ मान रखना होगा। तो 15 3 18 3 54, माता की आयु क्या है 54, माता 54 वर्ष की है, माता 54 वर्ष की है। आपका ये तीसरा ऑप्शन। हम लोग आते हैं अगले क्वेश्चन। अब क्वेश्चन कहता है गणेश की आयु उसके पुत्र की आयु की तिगुनी है तथा उसके पिता की आयु का 2/5 भाग। अब देखिए यहां तीन व्यक्ति है, गणेश, गणेश का पुत्र और गणेश के पिताजी। गणेश अपने पुत्र का क्या है, गणेश की आयु उसके पुत्र की आयु की 3 गुनी है तथा उसके पिता की आयु का 2/5 भाग है। गणेश पिता से तो छोटा होगा ही ना, तो पिता का 2/5 भाग है। इन तीनों की औसत आयु 46 है। गणेश तथा उसके पिता के आयु में कितने वर्ष का अंतर है? एकदम सिंपल सा बात है। देखिए इसको क्वेश्चन को हम लोग बनाएंगे कैसे, ये ध्यान देना आपको। गणेश एक तरफ पुत्र है, गणेश एक तरफ पुत्र है और एक तरफ पिता ले लेते हैं, और पिता को मानते हैं 5x तो पुत्र हो जाएगा 2x, क्योंकि 2/5 को देखते हुए। गणेश अपने पिता का 2/5 भाग है, तो पिता अगर 5x होगा तो गणेश को क्या होना होगा 2x। और गणेश का पुत्र जो है उसका 1/3 है, क्योंकि पिताजी 3 गुना है, तो गणेश का पुत्र क्या हो जाएगा 1/3। अब 3 से गुना कर लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा 2x, ये हो जाएगा 6x, ये हो जाएगा 15x। ये है उम्र, और क्वेश्चन कहता है तीनों का औसत दिया हुआ कितना 46, तीनों का औसत कितना दिया है 46, तो योग कितना हो जाएगा 46 गुना 3। औसत अगर 46 है तो योग 46 गुना 3 होगा। इधर भी योग इधर भी योग, 15 6 15 6 21 2 23, 23x बराबर 46 गुने 3, 23 से कटेगा दो बार में, x बराबर 6, x बराबर 6 आया। अब पूछता है अंतर किसका, गणेश तथा उसके पिता का। गणेश और पिता में डिफरेंस कितने का है आप देखिए, गणेश और पिता में डिफरेंस 9x का है, तो 9x का मान क्या होगा 9 6 54। आपका आंसर क्या होगा 54 वर्ष। आपका पहला ही ऑप्शन आपका आंसर होगा। और ये सब सवाल किसी एक एग्जाम में नहीं आया है, आज हमने वैसे क्वेश्चन को लिया है जो आरआरबी में भी कहीं दिखा हमको, एसएससी में भी दिखा, वैसे क्वेश्चन को जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहा है, ताकि वैसे स्टूडेंट भी देख कर जा सकें जो आरआरबी एनटीपीसी का तैयारी कर रहे हैं या एसएससी का। आइए हम लोग अगले क्वेश्चन को।
अब क्वेश्चन कहता है हमारी माँ की आयु मेरे भाई की आयु से 3 गुनी। क्वेश्चन कहता है माँ की आयु भाई की आयु से 3 गुनी है तथा मैं अपने भाई से 1/3 गुना बड़ा हूँ। 4 वर्ष पहले मैं अपने भाई के वर्तमान उम्र के बराबर था, मेरी माँ की वर्तमान आयु कितनी? सिंपल सा बात है, सिंपल सा बात है, हमारी माँ की आयु मेरे भाई की आयु की तिगुनी है तथा मैं अपने भाई से 1/3 गुना बड़ा हूँ। देखिए मैं, भाई और माता, यही है ना। मैं अपने भाई से 1/3 गुना बड़ा हूं। जैसे ही 1/3 गुना देखेंगे हम क्या मानेंगे, हम मानेंगे भाई मेरा 3x वर्ष का है। क्लियर है? 3x क्यों माने? हम लोग अभी तक तो x मानते थे, अब 3x मान रहे। 3x मानने से फायदा क्या होगा, उसका 1/3 निकल जाएगा। मैं अपने भाई से 1/3 यानी इसका 1/3 x होगा, यानी मैं अपने भाई से x बड़ा हूं, यानी मैं कितने साल का हूं, 4x। देखिए कहीं भिन्न नहीं, अन्यथा x मानिएगा तो भिन्न आएगा, फिर भिन्न आएगा तो गुना भाग थोड़ा बड़ा हो जाएगा। फिर क्वेश्चन क्या कहता है, हमारी माँ की आयु मेरे भाई की आयु से 3 गुनी है, यानी माता की आयु 9x, क्योंकि 3 गुना है, तीनों का उम्र निकल गया। अब देखिए आगे चलकर ये 4 क्या दिया ये समझना है। 4 वर्ष पहले मैं अपने भाई के वर्तमान उम्र के बराबर, बात समझ में आई? 4 वर्ष पहले मेरा उम्र वही था जो आज मेरे भाई का है, मतलब आप कह सकते हैं मेरे और मेरे भाई में 4 साल का अंतर है। अरे 4 साल पहले हम 40 साल के थे, मेरा भाई आज 40 साल का है, तो हम 4 साल पहले हम 40 के थे तो आज हम 44 के हो जाएंगे। मतलब कह रहा है मेरे और मेरे भाई में 4 साल का अंतर है, सिर्फ यही कह रहा है। और यानी इन दोनों में अंतर 4 साल का अंतर, x का अंतर कितने का? पूछ क्या रहा है? पूछ रहा है मेरी माँ की वर्तमान आयु, माँ की वर्तमान आयु 9x, 9x का मान 36 और कुछ नहीं। अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला सवाल, एक पिता अपने पुत्र से कहता है, देखिए क्या कहता है, एक पिता अपने पुत्र से कहता है कि तुम्हारे जन्म के समय मेरी आयु तुम्हारे वर्तमान आयु के बराबर थी। यदि पिता की वर्तमान आयु 52 साल है तो 8 साल पहले पुत्र की आयु क्या थी? क्वेश्चन खाली समझ लीजिए, क्वेश्चन क्या कहता है। पिताजी कहते हैं जिस समय तुम्हारा जन्म हुआ था मेरा उम्र उतना ही था जितना कि तुम आज हो।
मतलब आज अगर पुत्र 30 साल का है तो जिस समय पुत्र का जन्म हुआ था उस समय पिताजी 30 साल के थे। क्वेश्चन ये कह रहा है तुम्हारे जन्म के समय मेरा उम्र वही था जो आज तुम्हारा है। यही क्वेश्चन यही पिताजी कहते हैं। सुनिए, सिंपल सा बात है कि आज पुत्र अगर x वर्ष का है, आज पुत्र अगर x वर्ष का है तो x वर्ष का पिताजी उसी समय थे जिस समय पुत्र का जन्म हुआ था, जिस समय पुत्र 0 का था। पुत्र बढ़ के 30 साल का हो गया तो पिताजी नहीं बढ़ रहा होगा क्या? पिताजी भी तो बढ़ रहे होंगे, उनका भी तो पिताजी का उम्र रुक गया होगा क्या? नहीं रुक गया होगा तब तो दोनों बराबर हो जाएंगे। ऐसा नहीं होता। क्वेश्चन कहता है आज अगर पुत्र x साल का है तो पिताजी कितने के होंगे? पिताजी जिस समय ये 0 वर्ष का होगा, सुनिए, पुत्र 0 वर्ष का होगा तब पिता कितने का होगा? तब पिता x वर्ष का। जितने उम्र का पुत्र आज है ना, उतने उम्र में पिताजी कब थे? जब वो 0 साल का था, मतलब जन्म जब हो रहा था। तो पुत्र बड़ा हो गया x साल तो पिता बड़ा नहीं होगा x साल, पिता का भी उम्र बढ़ेगा। तो आज पिता का उम्र क्या हो जाएगा? 2x, और आज पिता का उम्र 52 दिया हुआ, आज पिता का उम्र 52 दिया, x का मान 26, x का मान 26, यानी पुत्र आज 26 साल का है। क्वेश्चन कहता है 8 साल पहले पुत्र का उम्र क्या था? आज पुत्र 26 साल का है, 8 साल पहले 8 साल कम का होगा, 8 साल पहले पुत्र 18 साल का होगा। ये आपका। आइए इसी टाइप का एक और सवाल लीजिए। इस टाइप का सवाल भी बहुत बार बार पूछा गया है, इसलिए इस टाइप का एक और सवाल हमने लिया है। एक पिता ने अपने पुत्र से कहा, तुम्हारे जन्म के समय मेरी उम्र तुम्हारे वर्तमान उम्र से 5 वर्ष अधिक थी। सुनिए, अभी पुत्र x साल का है, अभी पुत्र x साल का है, तो जिस समय पुत्र का जन्म हुआ था ना, इसके जन्म के समय पिता x plus 5 साल का था। अभी जितने उम्र का पिता है उससे 5 साल ज्यादा तो पिता उसी समय थे जब इसका जन्म हुआ था। तो जब ये 0 साल का था तब पिता इतना के हैं, और जब ये x वर्ष बड़ा हुआ है तो पिताजी x वर्ष नहीं बढ़ेंगे क्या? पिताजी भी x साल बढ़ेंगे। तो आज पिताजी कितने हो जाएंगे? आज x plus 5 plus x, आज पिताजी का उम्र ये, और आज पिताजी का उम्र दिया हुआ है 39, बस कुछ नहीं। हालांकि पिछला कंसेप्ट का क्वेश्चन और ये दोनों सेम बात, दोनों को जोड़ेंगे तो होगा 2x बराबर 34, x बराबर 17, पूछता क्या है, पुत्र की उम्र 5 वर्ष पहले कितनी थी, आज 17 है तो 5 साल पहले, 5 साल पहले पुत्र 12 वर्ष। कहीं कोई परेशानी क्या? आइए अगले क्वेश्चन। अगला सवाल देखिए, सवाल बहुत लंबा चौड़ा है, सवाल में कोई जान नहीं है। क्वेश्चन क्या कहता है सुनिए। किसी व्यक्ति से उसकी आयु बताने को कहा गया, किसी व्यक्ति से उसका उम्र पूछा गया, उसका उत्तर था 3 वर्ष बाद की मेरी आयु लीजिए, उससे 3 से गुना कीजिए, गुणनफल में से 3 वर्ष पहले की आयु की मेरी आयु के तिगुने को घटाइए, आपको उत्तर प्राप्त हो जाएगा। ऐसे व्यक्ति से उम्र पूछने का तो गलती हो गया होगा शायद। किसी का उम्र पूछा जाएगा और इतना घुमा के उम्र बताया जाएगा, तब तो ऐसे व्यक्ति से उम्र पूछना ही नहीं चाहिए था। देखिए, लेकिन सिंपल सा बात है, उस व्यक्ति का उम्र x मान लीजिए, उस व्यक्ति का उम्र x मान लीजिए, उसने कहा मेरा उम्र लीजिए, उसमें 3 साल जोड़िए, हमने जोड़ दिया। और क्वेश्चन बोला उसको 3 से गुना कीजिए, हमने वो भी कर दिया। फिर बोला मेरे उम्र का 3 साल पहले का उम्र लीजिए, तो 3 साल पहले का उम्र लिया हम। और बोला उसको भी 3 से गुना कर दिए, उसको भी गुना क्वेश्चन बोला करने, हमने कर दिया। और बोला दोनों का डिफरेंस निकालिए, अंतर मिल जाएगा। क्वेश्चन यही बोला मिल जाएगा। देखिए 3x plus 9 और माइनस क्या होगा 3x plus 9, ये दोनों कट जाएगा और हो जाएगा वो कितने साल का है, 18 साल। सीधा सीधा भी बताया जा सकता है। आइए हम लोग अगले क्वेश्चन में आते हैं। अब क्वेश्चन कहता है मेरी माता की उम्र मेरी उम्र की दोगुनी है और वह मेरे भाई से 20 साल बड़ी है। जब मैं पैदा हुआ था तो मेरा भाई 5 वर्ष का था। मेरी बहन मेरी माता से 24 वर्ष छोटी है। मेरी बहन मुझसे कितनी बड़ी है? यहाँ भी 4 व्यक्ति। और देखिए आपने ध्यान दिया होगा कि हमने प्रयास किया है कि वेरिएबल कम से कम हो। देखिए 4-4 व्यक्ति आ रहे हैं जिनका उम्र नहीं है, लेकिन x y z w मानेंगे तो 4-4 वेरिएबल आएगा, मुश्किल आएगा। कोशिश करना है कि कम से कम वेरिएबल लें, एक ही वेरिएबल में काम चल जाए तो बहुत अच्छा। देखिए मैं माता, भाई और बहन, यही है ना। मेरी माता की आयु मेरी उम्र की दुगुनी है, अगर ये x है तो ये 2x होगा, कोई दिक्कत नहीं। फिर कहता है वह मेरे भाई से 20 साल बड़ी है तो भाई होगा 2x minus 20, क्लियर है? जब मैं पैदा हुआ था मेरा भाई 5 वर्ष का था। जिस समय मेरा जन्म हुआ था ना, उस समय मेरा भाई 5 साल का था, मतलब मेरा भाई मुझसे 5 साल बड़ा है। जिस समय हम 0 साल के थे उसी समय भाई 5 साल का था, तो भाई तो हमसे हमेशा 5 साल बड़ा रहेगा। तो मेरे भाई और मुझ में 5 साल का अंतर है, बस वही तो लिख दीजिए ना। भाई और मैं, इन दोनों में अंतर कितने का? 5 साल का। अब देखिए यहाँ x निकल गया, x निकल गया, सबका सबका उम्र निकल गया। अब इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो होगा x बराबर 25, x का मान 25, x का मान 25, तो माता का उम्र क्या हो जाएगा? 2x का मान क्या हो जाएगा? 50। और पूछ रहा है और क्वेश्चन कहता है मेरी बहन मेरी माता से 24 वर्ष छोटी है, तो बहन का आयु क्या हो जाएगा? माता का आयु 50 है तो बहन का आयु क्या होगा? बहन का आयु होगा, इसमें 24 घटा देंगे तो यह हो जाएगा 26 वर्ष। बात समझ में आई? माता की आयु 50, अब बहन 24 साल छोटी, तो बहन कितने साल की होगी? 26 साल की। अब क्वेश्चन कहता है मेरी बहन मुझसे कितनी बड़ी है? मुझसे मतलब मेरा उम्र 25 है और बहन की आयु 26 है, तो दोनों में डिफरेंस कितने का है? 1 वर्ष है। मेरी बहन मुझसे 1 साल बड़ी है, आपका ऑप्शन पहला हो। शायद यहाँ अब आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। और कुछ दिक्कत हो तो आप लोग को कमेंट करना चाहिए। आप लोग का कमेंट ये नहीं आता है कि यहाँ दिक्कत है, और कमेंट ये नहीं आता है कि कोई दिक्कत है, तो कम से कम लाइक तो होना चाहिए। अगर आप समझ रहे हैं तो लाइक करने में आप लोग कंजूसी क्यों कर रहे हैं पता नहीं। आइए अगले क्वेश्चन को देखें। फिलहाल क्वेश्चन लेने में हम कोई कंजूसी नहीं कर रहे हैं, एक एक क्वेश्चन हमने खोजा है जो आपके एग्जाम में बार बार आता है। देखिए अब लीजिए, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। कहता है पुष्पा की आयु रीता की 2 वर्ष पूर्व की आयु की दुगुनी है, यदि दोनों की वर्तमान आयु का अंतर 2 वर्ष है तो पुष्पा की, देखिए अभी तक जो हम लोग सवाल देखे थे तुलना दोनों के वर्तमान का था या दोनों के भूत का था या दोनों के भविष्य का था, यहां ऐसा नहीं है। क्वेश्चन बोला पुष्पा की आयु रीता के 2 वर्ष पूर्व की आयु की दुगुनी, मतलब पुष्पा दुगुनी है रीता से नहीं, रीता के 2 वर्ष पूर्व से। बात समझ में आई? रीता की आयु पुष्पा की आयु से दुगुनी है ऐसा बोला नहीं बोला। पुष्पा की आयु दुगुनी है रीता के 2 वर्ष पहले से, यानी पुष्पा का उम्र हो रहा है आज का और रीता का आज नहीं, रीता का 2 वर्ष पहले का। ये ध्यान दीजिएगा कि पुष्पा का वर्तमान का उम्र का चर्चा है और रीता के 2 वर्ष पहले का।
और कुछ नहीं। आगे चलकर कहता है यदि दोनों के आयु का अंतर 2 वर्ष है, यहां से हम लोग क्या करेंगे, यहां से हम लोग क्या करेंगे, पुष्पा और रीता, हम कहेंगे पुष्पा x वर्ष की है तो रीता x minus 2 वर्ष की। आप कहेंगे सही है, क्योंकि दोनों में 2 वर्ष का अंतर है तो ये x होगा तो ये x minus 2 होगा। क्या हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं क्या, ये x और ये x minus 2? नहीं, उम्र वाले क्वेश्चन में जिसका नाम पहले आएगा वही बड़ा होगा। A और B का अंतर 2 साल है तो A ही बड़ा होगा 2 साल, ये ध्यान रखना। पुष्पा x वर्ष है, रीता x minus 2 वर्ष। अब पहला सेंटेंस में बोला पुष्पा दुगुनी है, पुष्पा दुगुनी है किससे, रीता से नहीं, रीता के 2 वर्ष पहले से। तो रीता का 2 वर्ष पहले का उम्र ये है। अरे वर्तमान में रीता ये है लेकिन 2 वर्ष पहले, सॉरी x लिख दिया हूं, 2 वर्ष पहले, 2 वर्ष पहले 2 वर्ष और कम की होगी। अभी वर्तमान में रीता का उम्र ये है तो 2 वर्ष पहले और 2 कम होगी। अब ये है वर्तमान में पुष्पा दुगुनी है किससे, रीता के 2 वर्ष पहले से, तो रीता का 2 वर्ष पहले ये है। अब क्वेश्चन कहता है कि पुष्पा दुगुनी है इससे, तो इसको 2 से गुना कर देंगे तो बराबर हो जाएगा ना। x का मान निकाल लीजिए, x बराबर ये क्या होगा 2x minus क्या 4 दूना 8। अब x इधर आएगा तो x बराबर हो जाएगा 8। x आपने माना क्या, x माना आपने पुष्पा का, तो उम्र भी निकलेगा पुष्पा का। पूछ क्या रहा है, पुष्पा की आयु, पुष्पा की ही आयु है x, यही आप। हम लोग अगले वीडियो में फिर कुछ ऐसे क्वेश्चन को जो रह गया हो उन क्वेश्चन को लेकर आएंगे। हम लोग मिलते हैं।